दोस्तों, mandi live के इस नए वीडियो में आपका स्वागत है। दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे राजस्थान की jhunjhunu सब्जी मंडी में किस तरह से रहे हैं सब्जियों के भाव। दोस्तों, सभी सब्जियों के भाव के बारे में आज के इस वीडियो में मैं आपको जानकारी देने वाला हूं। तो दोस्तों, आज का वीडियो आपको पूरा देखना है। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं सुरेश और आप देख रहे हैं Khet kisan jhunjhunu यूट्यूब चैनल। दोस्तों, अगर चैनल पर नए हैं, सब्सक्राइब अभी तक आपने नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में नोटिफिकेशन बेल भी ऑन कर दीजिए, क्योंकि इसी तरह से खेतीबाड़ी से रिलेटेड वीडियो आपको इस चैनल पर मिलते रहते हैं। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले बात करते हैं प्याज के बारे में। तो प्याज का आज का रेट है 22 से 24 रुपए के बीच में प्याज की जो है बिक्री की गई है। और दोस्तों, भिंडी की अगर यहाँ पे बात करें तो भिंडी का जो रेट है वो है 35 से 40 रुपये। दोस्तों, मूली में थोड़ा एक दो रुपये की सुधार देखने को मिला है। मूली का जो रेट है वो 10 से 11 रुपये के बीच में मूली की बिक्री की गई है। शिमला मिर्च की अगर यहाँ पे बात करें तो शिमला मिर्ची का जो रेट है वो है पचपन से साठ रुपये के बीच में। अगर दोस्तों नींबू की यहाँ पे बात करें तो नींबू का रेट है चालीस से पैंतालीस रुपये के बीच में। और अगर यहाँ पे अदरक की दोस्तों यहाँ पे बात करें तो अदरक का जो आज का थोक का रेट है वो है पैंतीस से चालीस रुपये के बीच में नई अदरक की बिक्री की गई है। दोस्तों, नए आलू की यहाँ पे बात करें तो नए आलू की बिक्री बीस रुपए तक यहाँ पे की गई है। अब बात करते हैं दोस्तों टमाटर की, तो जो टमाटर का जो आज का रेट है वो है अड़तालीस रुपये से लेकर बावन रुपये तक जो है टमाटर की बिक्री यहाँ पे की गई है। और यहाँ पे मटर की हम बात करें तो मटर का भी काफ़ी अच्छा रेट बना हुआ है, साठ से पैंसठ रुपये के बीच में मटर की बिक्री की गई है। दोस्तों, हरी मिर्ची की अगर बात करें तो हरी मिर्ची का जो रेट है वो है बीस से पच्चीस रुपये के बीच में हरी मिर्ची की बिक्री की गई है। अब बात करते हैं दोस्तों चप्पन टिंडे की, तो चप्पन टिंडे का भी काफ़ी अच्छा रेट है, चालीस से पैंतालीस रुपए के बीच में चप्पन टिंडे की बिक्री की गई है। और या बात करते हैं दोस्तों पत्ता गोभी की, तो पत्ता गोभी का जो रेट है वो है अठारह से बीस रुपए के बीच में पत्ता गोभी की जो है बिक्री की गई है। और अब बात करते हैं दोस्तों खीरे की, तो खीरे का भी काफ़ी अच्छा रेट चल रहा है, पैंतीस से लेकर अड़तीस रुपये तक खीरे की बिक्री यहाँ पे की गई है। और दोस्तों अगर बात करें हरे प्याज की, तो हरे प्याज का जो रेट है वो है अठारह से बीस रुपए के बीच में हरे प्याज की बिक्री की गई है। बात करते हैं दोस्तों हरे धनिए की, तो हरे धनिए का जो रेट है वो है पचास से लेकर पचपन रुपये तक हरे धनिए की बिक्री की गई है। और दोस्तों अब बात करते हैं फूल गोभी की, तो फूल गोभी का जो रेट है वो है पंद्रह से लेकर अठारह रुपये तक फूल गोभी की बिक्री की गई है। फूल गोभी में दो तीन रुपये जो है डाउन देखने को मिले हैं। और दोस्तों गाजर की यहाँ पे बात करें तो गाजर का भी जो रेट है वो है अठारह से बीस रुपये तक जो गाजर की बिक्री है वो की गई है। तो दोस्तों कुछ इस तरह से थे राजस्थान की jhunjhunu सब्जी मंडी में सब्जियों के भाव। वीडियो में दी गई जानकारी अगर आपको इन्फॉर्मेटिव लगती है तो वीडियो को लाइक और शेयर करें। और खेतीबाड़ी से रिलेटेड ऐसे ही वीडियो अगर आप देखना पसंद करते हैं तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। धन्यवाद।